दोस्तों, आज है 5 अगस्त और आज की क्या-क्या लेटेस्ट अपडेट है भर्तियों को लेकर, उन सभी भर्तियों पर हम बात करने वाले हैं। 1,26,028 पदों पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर बात करेंगे। UP में नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। UP TGT PGT को लेकर बात करने वाले हैं। UP टीजीटी पास शिक्षा मित्र, इसके अलावा एडेड जूनियर UP UPSSSC भर्तियों के बारे में एक एक करके सारी अपडेट हम कवर करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारियों के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। लाइक और शेयर आप कर देना। दोस्तों UPSSSC PET को लेकर बेस्ट बुक आ चुकी है जो कि चक्षु प्रकाशन की है। और जैसा कि आप जानते हैं कि UPSSSC की भर्तियों में ऑनलाइन से आप कुछ भी पढ़ेंगे आपके पेपर में कुछ भी नहीं फंसेगा, क्योंकि UPSSSC के ज़्यादातर जो पेपर होते हैं वो ऑफलाइन या फिर आपके जो बुक्स होती हैं उनसे आधारित ही देखने के लिए मिलते हैं। और UPSSSC PET क्वालिफाई करने के लिए आपको एक बेस्ट बुक ही परचेज करनी चाहिए जिसमें आपका सिलेबस और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का समावेश हो, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको मिलें। और ये सब कुछ आप सभी को मिलते हैं UPSSSC की पीईटी की बेस्ट बुक जो कि आप सभी के सामने है चक्षु प्रकाशन की, जिसमें 2200 से ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन, 6 सॉल्व पेपर, इसके अलावा और भी बहुत कुछ, जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस बुक में महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के साथ आपको मिलती है डिटेल उत्तरमाला, साथ ही साथ व्याख्यात्मक हल भी। UPSSSC की संपूर्ण गाइड के साथ इनका प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसको आप परचेस करके अपनी तैयारी को और भी मजबूत बना सकते हैं। इन दोनों बुक्स के लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप AMAZON या FLIPKART से या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से परचेस कर सकते हैं। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। सबसे पहले शुरुआत की जाएगी सबसे पहली अपडेट को लेकर जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर निकली 3831 पदों पर भर्ती को लेकर। कल देर रात को कनिष्ठ सहायक को लेकर भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया, जिसमें 3831 पदों पर आपको ये भर्ती देखने के लिए मिलेगी। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से अलग-अलग विभागों के अंदर यहाँ से 3768, इसके अलावा और भी पदों को जोड़कर कुल 3831 पदों पर भर्ती होने वाली है। इन पदों के लिए होने वाली मुख्य परीक्षा में वही अभ्यर्थी शामिल हो सकेंगे जो पीईटी 2022 की परीक्षा में प्रतिभाग किया था और उनको स्कोर कार्ड जारी किया गया था। लिखा हुआ है कि उनका जो वास्तविक सामान्य स्कोर होना चाहिए, शून्य या उससे कम नकारात्मक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में शामिल होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। फिलहाल इसको लेकर जो ऑफिशियल विज्ञापन है वो ऑफिशियल साइट पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अगर मुझे समय मिलता है तो मैं आप सभी के लिए इसको लेकर एक वीडियो भी बना दूंगा, लेकिन अगर आप जानना चाहते हो तो कमेंट करके बता देना, जल्दी बना देंगे। फिलहाल इसको लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो जारी हो गया है। पीईटी 2022 वाले अभ्यर्थी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए नोटिफिकेशन को रीड करें या मैं आपके सभी के सामने जल्द इसको लेकर हाजिर होता हूं। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है एडिट जूनियर शिक्षक भर्ती के अंदर नियुक्ति को लेकर दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि एडिट जूनियर शिक्षक भर्ती का जब विज्ञापन जारी हुआ था तो अठारह सौ चौरानवे पदों को लेकर जानकारी पीएनपी के माध्यम से दी गई थी। अब उसी को लेकर लिखा हुआ है कि एडिट शिक्षक भर्ती में अभ्यर्थियों ने नियुक्ति पत्र की मांग को लेकर शुक्रवार को बेसिक शिक्षा निदेशालय के बाहर प्रदर्शन किया। इस दौरान प्रदर्शन व पुलिस के बल के बीच में नोकझोंक भी देखने के लिए मिली। अभ्यर्थियों ने कहा कि अगर उनकी मांग पूरी नहीं होती तो धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। हालांकि शासन के आश्वासन के बाद अभ्यर्थियों को धरना प्रदर्शन खत्म करना पड़ा। साल 2021 में निकाली गई शासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल प्रधान अध्यापक सहायक अध्यापक पद की भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की गई थी। अक्टूबर 2021 में इसकी परीक्षा देखने के लिए मिली और नवंबर में इसका परिणाम घोषित कर दिया गया। उसके बाद फिर से इसको लेकर परिणाम घोषित होता है, दोबारा से रिवाइज रिजल्ट आता है, लेकिन बावजूद इसके इसका परिणाम घोषित होने के बाद भी भर्ती आगे नहीं बढ़ती है। कोर्ट में मामला जाता है, कोर्ट से स्टे लग जाता है। स्टे लगने के बाद में कोर्ट कहती है कि हमने कोई फैसला नहीं किया और ऑर्डर को रिजर्व, रिजर्व करने के बाद में रिलीज़ कर देती है। अब एक बार फिर से एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर अभ्यर्थी फिर से धरना प्रदर्शन करके मांग कर रहे हैं कि जो अभ्यर्थी चयनित हुए उनको यहाँ से नियुक्ति पत्र दिया जाए। कुल सहायक अध्यापक भर्ती के अंदर पंद्रह सौ चवालीस पद हैं, जैसा कि आप जानते हैं, और लगभग चालीस बयालीस हज़ार अभ्यर्थी सफल हुए हैं। अभी इसमें जिला आवंटन होना बाकी है और उसके बाद ही नियुक्ति पत्र मिलेंगे, लेकिन छात्र मांग करें ये बड़ी बात है। बात कर लेते हैं UP टीईटी पास शिक्षा मित्रों के बारे में। दोस्तों लिखा हुआ है कि UP टीईटी पास शिक्षा मित्रों को लेकर उत्थान के माध्यम से जो समिति है केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से मुलाकात कर टेट सीटेट पास शिक्षा मित्रों को नियमित करने की मांग की गई। अगर बात की जाए यहाँ पे जो उनके अध्यक्ष हैं गुड्डू सिंह, उनकी तरफ से बताया जाता है कि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा और अन्य राज्यों में टीईटी पास शिक्षा मित्रों को नियत, नियमित किया गया है। उन्होंने केंद्रीय शिक्षा मंत्री को ज्ञापन देकर UP में भी यह व्यवस्था लागू करने की मांग की है कि जो भी टीईटी पास शिक्षा मित्र हैं उनको नियमित सहायक अध्यापक बना दिया जाए। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है एक लाख छब्बीस हजार अट्ठाईस पदों पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती। इसके अलावा UP में नई प्राइम नई शिक्षक भर्ती को लेकर विज्ञापन जारी, दोनों अलग अलग हैं। अगर बात की जाए पहली अपडेट को लेकर तो पहली अपडेट आप सभी को देखने के लिए मिलती है भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग के माध्यम से जारी किए गए ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से। ये वही नोटिफिकेशन है जिसके माध्यम से बताया गया कि देश के अंदर टीचर्स के कितने पद खाली हैं और कितने नहीं, जिसमें कुल मिलाकर अगर बात की जाए 2022 और 23 के सेशन के अंदर सात लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ जो शिक्षकों के पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं, जो कि पूरे देश के अंदर हैं। लेकिन सोच करके देखिए कि जिन राज्यों में टीचर्स के खाली पदों की संख्या जीरो है वो कितने अच्छे शिक्षा की गुणवत्ता देते होंगे अपने स्कूलों के अंदर। और ये कुछ ही हैं, जैसे कि मेघालय, नागालैंड, उड़ीसा, और इसके अलावा सिक्किम। ये ही कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर टीचर्स के खाली पदों की संख्या शून्य है। लेकिन अगर बात की जाए ऐसे ही कुछ राज्यों के बारे में जहां पर टीचर्स के खाली पद लाखों की संख्या में हैं, तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश बिल्कुल भी पीछे नहीं है। एक लाख छब्बीस हज़ार सबसे ज़्यादा टीचर्स के पद यहाँ पर भी आप सभी के सामने खाली देखने के लिए मिलते हैं। हालांकि बिहार के अंदर एक लाख अस्सी हज़ार के समथिंग है, लेकिन उसको इसमें ऐड करना अब तो बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि आप जानते हैं कि उन्होंने तो एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर भर्ती तो निकाल दी कम से कम, लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर तो वो भी नहीं हो रहा। फिलहाल शिक्षा मंत्रालय के माध्यम से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करते हुए इसको लेकर कल जानकारी दी गई कि देश भर के अंदर 2020, 21, 21, 22, इसके अलावा 22, 23 के अंदर खाली होने वाले पदों की डाटा पूरा आप सभी के सामने है। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में जारी नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन को लेकर। लिखा हुआ है कि कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी देवरिया के माध्यम से नई शिक्षक भर्ती को लेकर विज्ञापन जारी कर दिया जाता है, जिसके बारे में लिखा हुआ है कि गणित के चार पदों पर भर्ती होनी है, विज्ञान के आठ पदों पर, अंग्रेजी के दो पदों पर और सामाजिक विज्ञान के दो, इसके अलावा Hindi के दो। कला की अगर बात की है तो यहाँ पर वो भी आपको दो देखने के लिए मिलते हैं। इसी तरीके से कंप्यूटर के भी तीन पद यहाँ पर होने वाले हैं। कुल मिलाकर पदों की संख्या की अगर बात की है तीन दो पाँच और दो सात, इसके अलावा नौ और ग्यारह और आठ उन्नीस और चार तेईस पद आपको देखने के लिए मिलते हैं। तेईस पदों के लिए भर्ती आप सभी को केंद्रीय, माफ कीजिए, के, जो केजीबी विद्यालय होते हैं, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, उनके अंदर आपको देवरिया से वैकेंसी देखने के लिए मिलती है। इन पदों पर आवेदन करने के लिए बीएड प्लस टीईटी पास होना आप सभी के लिए अनिवार्य है। लिखा हुआ है कि यहाँ पे आप सभी का जो चयन होगा मेरिट के आधार पर देखने के लिए मिलेगा। ये आपके फॉर्म का प्रारूप होगा। अगर आप ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं नोटिफिकेशन के बारे में तो आपको जाना होगा ऑफिशियल वेबसाइट पर U P N I C dot Deoria dot जो भी डॉट इन होगा, उसके बाद आप सभी जाकर सर्च कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर सभी ज़िलों की वेबसाइट यही होती है। तो यहाँ पे दोस्तों लिखा भी हुआ है W W dot Deoria dot N I C dot in, ठीक है ना, तो इस पर आप सभी को जाना होगा। फिलहाल पूरी डाटा मैंने आप सभी को बता दिया है आवेदन करने के लिए। इसमें आपको वेतन बाईस हज़ार के समथिंग मिलता है, जो कि ठीक ठाक वेतन है प्राइवेट से। तो बात कर लेते हैं UP TGT PGT खाली पदों को लेकर जारी किए गए नोटिस के बारे में, जिसकी जानकारी आज के अलग अलग समाचार पत्रों में भी दी गई है। लिखा हुआ है कि डीआईओएस के माध्यम से टीजीटी भर्ती को लेकर मांगे गया है रिक्त पदों का डाटा। TGT PGT 2021 के अवशेष पैनल में चयनित इस अभ्यर्थी इस भर्ती के अंदर उप श्रेणी के उसकी मूल श्रेणी में सम्मिलित करते हुए द्वितीय काउंसलिंग कराए जाने की मांग को लेकर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की इस भर्ती के अवशेष पैनल में अभ्यर्थियों ने अपर शिक्षा निदेशक एडी माध्यमिक सुरेंद्र कुमार तिवारी को मांग पत्र देकर बताया कि साल 2021 में काउंसलिंग उप श्रेणी बना दिए जाने के कारण कई विषयों में पद रिक्त रह गए हैं।
अपर निदेशक ने इस भर्ती के रिक्त पदों के संबंध में जिला विद्यालय निरीक्षकों को जानकारी मांगी है। इससे माना जा रहा है कि काउंसलिंग दोबारा फिर से करवाई जाएगी। यानी कि मामला ये है कि डीआईओएस से रिक्त पदों का डाटा मांगा गया है और जब डाटा मिल जाएगा तब पता चलेगा कितने पद खाली हैं। उसके आधार पर अगर एडी चाहें तो आपकी दोबारा से काउंसलिंग करवा सकते हैं जो पद खाली रह गए उन सभी पदों पर। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.